मेरे लिए बिना घी की रोटी लाना हर गर के डाइनिंग होल से आने वाली ये काम आवाज है आपके घर से भी आती होगी लेकिन मैं हमेशा घी की रोटी खाता हूँ क्योंकि घी को मना करने का मतलब है सीधे सीधे सेहत को मना करना पहले के जमाने में लोग रोजमरा के खानों में गी का इस्तमाल करते थे गी से मेरा मतलब है देशी गी से खास तोर पर गाय के गी से गी को अच्छा माना जाता था और कोलेस्ट्रोल और हार्ट अटेक जैसी बिमारिया कहीं सुनने में भी नहीं आती थी लेकिन फिर शुरू हुई गी की नेगेटिव पबलिसिटी बड़ी बड़ी विदेशी कंपनीज ने अपने बेकार और यूजलेस रिफाइंड सोयल को सेल करने के लिए लोगों में गी के प्रती नेगेटिव पबलिसिटी फैलानी शुरू की कि घी से मोटा पा आता है, कोलेस्टोल बढ़ता है और हाट अटेटेक आने की संभावना बढ़ती है जबकि ये सरासर गलत है और धीरे धीरे लोगों के दिमाग में ये बात घर गर गए कि घी खाना बहुत ही नुकसान दायक है घी ना खाने में लोग प्राउड फील करने लगे कि वो हेल्थ कॉंशियस है जबकि घी खाना नुकसान दायक नहीं बलकि बहुत ही फाइदे मन्द है घी हजारों गुणों से भरा हुआ है और खास तोर पर गाएं का घी तो खुद में ही अमरत है घी हमारे शरीर में कोलस्ट्रोल को बढ़ाता नहीं बलकि कम करता है घी मोटापे को बढ़ाता नहीं बलकि हमारे शरीर के खराफ फैट को कम करता है घी एंटिवाइरल है और शरीर में होने वाले किसी भी इंफेक्शन को आने से रोकता है घी का नियमित सेवन, ब्रेन टोनिक का काम करता है और खास तोर पर बढ़ते बच्चों की फिजिकल और मेंटली ग्रोथ के लिए ये बहुत जरूरी है ये जो उर्षते बैठते आपकी हड्डियों से चर्मर की आवाज आती है इसकी वज़े आपकी हड्डियों में लुब्रिकेशन की कमी है अगर आप घी का नियमित सेवन करते हैं तो ये आपके मसल्स को मजबूत करता है और आपकी हड्डियों को नरिश करता है घी आपके इम्यून सिस्टम को बढ़ाता है और बिमारियों से लड़ने में आपकी मदद करता है घी आपके डाइजिस्टिंग सिस्टम को भी ठीक रखता है जो आजकल सबसे बड़ी प्रोब्लम है अब हम बात करते हैं कि घी को कितना और कैसे खाए एक नॉर्मल इंसान के लिए एक दिन में 4 टीस्पून घी काफी है कैसे खाए? घी को आप कुगड और अनकुगड दोनों ही तरीके से खा सकते हैं चाहे तो आप इसमें खाना पका ले या फिर बाद में खाने के उपर से डाल के खा ले दोनों ही तरीके से घी बहुत ही फाएदेमन्द है और सबसे खास बात अगर आप हमेशा ग्लोइंग, शाइनी और यंग स्किन चाहते हैं तो घी जरूर खाए क्योंकि घी एंटियोक्सिडेंट है और यह आपकी स्किन को हमेशा चमकदार और सोफ्ट रखता है अपने नियर एंट डियर्स की अच्छी सेहत के लिए उनसे इस वीडियो को जरूर शेयर करें और जो लोग कहते हैं कि उन्हें बिनागी की रोटी चाहिए उन्हें तो इस वीडियो में जरूर चाहिए